हेलो बंदूओं और सक्यों, मेरा नाम है अंकित और आप देख रहे हैं और क्रेटिव कल्ट तो दोस्तों हाल ही में सलार का टीजर लॉंज जुआ है जिसमें हम प्रभास को एज सलार और इस मूवी के विलन प्रिथवीरा सुकुमारन के रोल के फस्ट लुक में देख सकते हैं ये टीजर ठीक ही लग रहा है और हमें सेट पीस बहुत ज़्यादा केजीएफ की वाइपस भी दे रहे हैं बता जा रहा है कि ये मूवी केजीएफ से लिंक्ड होगी और इसको भी डारेक्ट प्रसांत नील ही कर रहे हैं और इसके दो पार्ट भी हो सकते हैं और इस फ्रेंचाइज में आगे सलार के बाद और भी मूवीज आने वाले हैं जिसके रिलीज डेट अभी अनाउंस नहीं करी गई है फिल्म की स्टोरी की बात करें तो बता जा रहा है कि इस फिल्म में प्राभास का करेक्टर सलार अपने दोस्त को दिये हुए प्रॉमिस को पूरा करते हुए दिखा जाएगा और ये प्रॉमिस क्या है और किसको दिया है कहीं वो रॉकी भाई का दुनिया जीतने वाला प्रॉमिस तो नहीं ये हमें मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा पीजर की बात करें तो हम इसमें एक आदमी को देखते हैं जो कुछ आम्ड लोगों से गिरा होता है और वो इंग्लिस में उनसे कुछ कहता है देन हमें कुछ आदमियों के सिंस दिखाय जाते हैं और एक जगा जो केजी एफ के गोल्ड माई जैसे दिख रही है और कुछ गुंडे लोग फिर हमें प्रभास का फस लुक दिखाय जाता है जो उन लोगों से लड़ रहा होता है और फिर टाइटल कार्ट के बाद हमें मूवी का विलन जिसका रोल पृत्विराज सुकुमारन कर रहे हैं दिखाय जाता है विलन के लुक की बात करें तो उसका लुक थोड़ा थोड़ा अधीरा के आद्मियों की याद दिलाता है हो सकता है कि इस मूवी के विलन का KGF2 विलन अधीरा से कुछ कनेक्शन हो पर अभी ये कनफर्म नहीं है कि इस मूवी की कहानी KGF2 के आगे की होगी या उन तीन सालों की जिनको KGF2 में स्किप कर दिया गया था ऐसा most probably हो सकता है क्योंकि KGF post credit scene में हमें बता जाता है कि उन तीन सालों में Rocky भाई ने कुछ foreign countries में crime किये थे और हो सकता है वो crime उसने Salar की मदद से किये हो बट ये बस एक theory है ये movie के आने के बाद ही पता चलेगा और कुछ का मानना है कि Salar वही फर्मान नाम का लड़का है जिसे हमने KGF2 में देखा था जो अधीरा को आने से रोकने की कोशिश करता है और बहुत brave होता है बट आखरी में वो मर जाता है या जिन्दा रह जाता है इसकी हमें कोई confirmation नहीं मिलती है और एक interesting बात ये भी है कि Salar का मा का रोल भी वही actress प्ले कर रही है जिन्होंने KGF में फर्मान की मा का रूल निभाय था highest possibility है कि Salar वही फर्मान नाम का लड़का हो इस movie के बाद प्रसान तिल most probably KGF3 पर भी काम करने वाले हैं तो possible ये है कि ये movie सीधा जाके KGF3 को lead करें ये तो हमें movie आने के बाद ही पता चलेगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही चैनल को subscribe करना न भूले वीडियो को like और comment करना न भूले अपने friends के साथ share करें See you, peace